Hello NS student, welcome back to the channel Jitender Arya classes. तो देखिए, जो nios का जून का रिजल्ट आया है 2021 का, उसमें स्टूडेंट्स के बहुत सारे डाउट आ रहे थे, प्रॉब्लम आ रहे थे, और जो है उसके अंदर जो क्रॉस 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 क्या है सर, इसका मतलब क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है और ये क्यों आया हमारा, तो ये सारे डाउट बहुत ज़्यादा आ रहे थे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं सारी जो है इसके बारे में कि क्यों ये आपका आया है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो देखिए, सबसे पहला जो रीज़न हो सकता है वो हो सकता है कि जो टीओसी वाले स्टूडेंट हैं, स्ट्रीम टू के स्टूडेंट हैं। देखिए होता क्या है कि वो सीबीएसई या अदर बोर्ड से फेल्ड होते हैं या कुछ भी होता है, वो दो सब्जेक्ट की टीओसी लेते हैं, बाकी तीन या चार सब्जेक्ट nios से भर देते हैं। तो वो कह रहे हैं सर हमारे ये तीन या चार सब्जेक्ट हैं, इन्हीं की मार्कशीट आ रही है, इन दो सब्जेक्ट की आ ही नहीं रही है। तो ऐसा रीज़न हो सकता है कि आपने अपनी जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो nios के अंदर सबमिट नहीं कराई है, रीजनल सेंटर में आपको वो सबमिट करानी पड़ेगी, तभी आपका पूरा रिजल्ट बन के आएगा, आधा अधूरा नहीं आएगा। और ये एक डेढ़ महीने के अंदर आपका जो है रिजल्ट जो है ओरिजिनल मार्कशीट के अंदर करेक्ट होके आ जाएगा। तो आपको अपनी सबसे पहले क्या है, चाहे रीजनल सेंटर चाहे नोएडा हेडक्वार्टर, आपको ओरिजिनल मार्कशीट फास्ट सबमिट कर देनी चाहिए। अब आपका जो सेकंड पॉइंट आ रहा है वो क्या आ रहा है कि भाई ये जो आपका कुछ स्टूडेंट क्या हो गए हैं, कह रहे सर हम तो सब में पास हैं फिर भी क्रॉस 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 आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखिए उसका रीजन ये भी है कि कई बच्चे क्या हो गए हैं, स्टूडेंट तीन लैंग्वेजेस में पास हो गए हैं। जैसे मान लिया हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी ले लेते हैं, या असमीज ले लेते हैं, असम की जो लैंग्वेज है, और भी बहुत सारी लैंग्वेज जो है ले लेते हैं। तो ये क्या हो रहा है कि पांच सब्जेक्ट हैं मान लिया और उसमें से तीन लैंग्वेज हैं, तीन लैंग्वेज में पास हो और दो आप अदर सब्जेक्ट में पास हो, तो उस केस में भी आपके पास यही प्रॉब्लम आएगी। अदरवाइज आपको अब क्या करना पड़ेगा, एक सब्जेक्ट ऐड करा के जो है उसको क्या करना पड़ेगा, फिल करना पड़ेगा, तभी आपकी ये प्रॉब्लम हटेगी। क्योंकि nios ने साफ साफ बता रखा है कि भाई तीन लैंग्वेज जो है उसमें पास होने के बेस पर आपको पास नहीं किया जाएगा। हाँ, छह सब्जेक्ट होते तो आप पास हो जाते, लेकिन जो है तीन लैंग्वेज के बेस पर आप पास नहीं हो सकते। और एक और बहुत अजीब मार्कशीट हमारे पास जो है आई, उसके अंदर क्या है कि बच्चा क्या है पांच सब्जेक्ट में तो पास हो गया, लेकिन जो एक इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट था उसके अंदर फेल। तो सीधी सी बात है, यहां पर दिक्कत दूसरी आ रही है कि बच्चा पांच सब्जेक्ट में पास हो गया लेकिन किसी भी लैंग्वेज में पास नहीं है, यानी कि जैसे इंग्लिश सब्जेक्ट है उसमें syc आया हुआ है और बाकी सब में पास है और उनमें कोई लैंग्वेज नहीं है। तो ऐसे बच्चों के पास भी क्या है क्रॉस क्रॉस, क्योंकि इसमें एक भी लैंग्वेज नहीं है, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम है, मिनिमम एक लैंग्वेज जरूर होनी चाहिए। अब हम चलते हैं आपका कि जो बच्चे पास नहीं हुए हैं उनके साथ भी यही क्रॉस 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 आया। तो देखिए, हो सकता है आप किसी एक सब्जेक्ट में syc आ रहा हो, SYCP आ रहा हो, syct आ रहा हो, यानी कि इसमें आप थ्योरी में फेल हैं, इसमें प्रैक्टिकल में फेल हैं, इसमें दोनों में फेल हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका इस वजह से भी ये फोर टाइम क्रॉस आएगा और इसका सॉल्यूशन भी क्या है, आप नेक्स्ट टाइम के एग्जाम देंगे तभी वो क्लियर हो पाएगा। डॉक्यूमेंटेशन में कई बार गड़बड़ हो जाती है, admission के टाइम पर आपने डॉक्यूमेंट पूरे सबमिट नहीं कराए हैं तो वो बाद में क्या होता है वो भी रिजल्ट को रोक लेते हैं। तो इन सब का सॉल्यूशन यही है, रीजनल सेंटर पे अपने जाइए और वहां पर आप एडवाइस ले सकते हैं। अब जो सबसे लास्ट इन सब का सॉल्यूशन क्या है, क्रॉस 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 का, कि भाई एग्जामिनेशन फीस आप क्या है, जो ऑन डिमांड एग्जामिनेशन 2021 जिसका पोर्टल अगस्त में ओपन होने के चांस हैं या सितंबर, अगस्त सितंबर में दोनों में आपके जो है एग्जाम ऑन डिमांड के होंगे, उस टाइम पर आप एग्जामिनेशन फीस दे के उन सब्जेक्ट में पास हो जाइए। अब नेक्स्ट क्या आ रहा है, या अक्टूबर के जो एग्जाम है पब्लिक एग्जाम 2021 के, उसमें आप वो एक दो सब्जेक्ट दे सकते हैं, या आप दोनों में एक साथ फीस भर सकते हो। मान लिया ऑन डिमांड में फेल हो गए तो पब्लिक एग्जाम में आप पेपर दे सकते हो। तो इस तरीके से आपका ये सारा जो है हमने सॉल्यूशन आपका जो है बताने की कोशिश की है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट होता है तो आप जो है इसी में से या इससे रिलेटेड कोई भी डाउट आता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, हंड्रेड परसेंट आपको जवाब मिलेगा। और जो है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।